Hello everyone, welcome to PharmaRox YouTube channel PharmaRox के YouTube educational channel में आपका स्वागत है आज की वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टडी करेंगे High Blood Pressure के बारे में High Blood Pressure मतलब की BP जो है वो काफी High हो जाना Increase होना की जो Normal Blood Pressure जो आपका होता है उससे Blood Pressure जो है वो बढ़ता है तो blood pressure बढ़ने के कारण क्या होते है कि कौन से reason से कौन से कूजिस के करण आपका blood pressure increase होता है फिर सेखेंगे उसके लक्सन क्या होते है मनलब कि उसके symptoms और इसके उपाई मनलब कि कैसे medicines यूज की जाती है असिस्टम प्रोफेसर और फाउंडर ऑफार्मरोक्स थेंक्यू फर बीन फार्मरोक्स फेमिली अपडेटेट रहे है फार्मरोक्स के साथ एकसेस कर सकते study material को टेस्ट सीरीज एंड वीडियो लेक्चर फार्मरोक्स के अब उपर तो अगर आप Android यूजर है तो Android आप डाउनलोड करें iPhone यूजर एप स्टॉर से और एकसेस करिए medicines related कोर्स एक साल तक फार्मरोक्स के आप उपर सरल बासा में affordable price के अंदर तो सीखे दवाईयों के basic use के बारे में उनके dose, side effect, warning and contraindications के बारे में तो अभी डाउनलोड करें अप्लिकेशन फार्मरोक्स या फिर ये नंबर पे आप contact करके course जो है वो purchase कर सकते हैं तो अब समझते हैं high blood pressure के बारे में कि जिसको medical terms के अंदर कहा जाता है hypertension तो hypertension के जो एक ऐसे medical condition है कि जिसके अंदर आपका blood pressure जो है वो increase होता है तो जो normally जो blood pressure measure किया जाता है तो वो उपर का blood pressure जो systolic का आ जाता है और नीचे का pressure की जिसको diastolic का हो जाता है तो अगर ये statistics बनते हैं 120-80 तो ये condition को कहा जाता है normal blood pressure कि ये completely normal है healthiness का सुचन बनता है ये पर ये जो है systolic यो diastolic दोनों से blood pressure जो वो बढ़ता जाता है increase होता है कि systolic भी बढ़ रहा है और diastolic भी बढ़ रहा है तो ऐसी condition को हम कहते है hypertension या फिर high blood pressure की problem तो यहाँ पर चार्ट की दवरा समझे तो ज्यादा आपको अच्छे से समझ में आएगा कि जो normal blood pressure है वो 120 और 80 के बीच में समझगी है blood pressure पर उससे increase होता है कि समझे कि elevated है तो 120 से 129 और diastolic 80 के आसपा से रहे दे तो उसको elevated कहा जाएंगे मतलब कि थोड़ा सा blood pressure आपका जो है वो बढ़ रहा है पर hypertension की condition कब कही जाते है कि जब यह blood pressure आप measure करवाते है और वो होता है 130 से लेकर 149 के मतलब कि 130 से लेकर 139 के बीच में जब blood pressure होता है systolic और diastolic भी आप देखो 80 से लेकर 89 के बीच में हो रहा है तो उसको कहा जाता है high blood pressure और stage 1 hypertension कहा जाता है अगर यहां से भी blood pressure control नहीं होता तो वो 140 से अबाव चला जाएगा और diastolic में 90 से अबाव चला जाएगा तो ऐसी condition को कहा जाता है stage 2 hypertension और 180 से भी उपर बढ़ता है systolic blood pressure और diastolic रहता है 120 तो यह condition जब बनती है इस तरह के statistics तो उस वक्त हम उसको कहते है seek medical attention वहलों कि तुरंद patient को जह वो admit किया जाता है hospitalized किया जाता है proper जो उसको supportive care वगेरा दी जाती है और उसका blood pressure control करने के लिए proper medical treatment जो उसको देनी पड़ती है तब जानते कि कौन से अलग-अलग reasons के कारण blood pressure increase हो सकता है तो सबसे पहले देखो कि stressful life यहाँ से हम सुरुआत करते हैं कि अगर आपकी life में काफी सारा stress है कि stress वाली आपकी life है तो stressful life के कारण blood pressure जो है वो किसी भी percent का increase हो सकता है फिर आप ऐसा खाना खाते कि जिसके अंदर salt जो है वो काफी ज्यादा amount में है फिर आपकी arteries जो होती है कि जो blood carry करने वाली जो blood vessels होती है वो abnormal हो चुकी है या फिर आपके body के अंदर blood volume जो है वो increase हो रहा है कुछ लोगों के अंदर pregnancy के दोरान blood pressure increase होता है फिर कुछ medications के करन भी blood pressure increase होते है और health conditions कैसी कोई बिमारी वगेरा है आपके body के अंदर तो भी उसके दोरान जो है वो blood pressure के अंदर fluctuations देखनों को मिलते है तो blood pressure जग इंक्रीस होता है तो क्या problem हो कर सकता है वो तो उसके करन vision loss हो सकता है फिर heart attack आ सकता है कि अगर आपका blood pressure continuously high रहता है heart failure के भी सिकार हो सकते आप stroke हो सकता है फिर sexual die functions देखने को मिलते है and kidney disease देखने को मिलेगी या फिर kidney failure जैसे complications देखने को मिलते है कर आपका blood pressure काफी high रहता है तो यहाप आप देखो कि कौन से अलग अलग symptoms देखने को मिलते हैं तो blood pressure जब increase होता है कि यहाप जब आप measure करते हैं उसका pressure person का काफी high है तो उसकी असर heart पे होती है आखों पे होती है brain के इंदर stroke करवा सकता है blood vessels पे उसकी असर होती है और kidneys पे तो यह major organs के उपर असर होने के कारण उसके कुछ symptoms देखे तो person को जो है वो सरदर जैसा feel करेंगे dizziness जैसा महिसुस करता है कोई भी person heart related उसको problem हो सकते है मनलब कि हमारे दिल से जुड़ी बीमारिया हो सकती है और नाक से जो है वो blood आना चालो हो जाएगा nose bleeding जिसको हम कहते हैं फिर vision में problem हो सकता है vision आपकी कम हो सकती है आखों की रोसनी कम होती जाएगी fatigue में लब के काफी तकान जैसा आप महिसुस करोगे और numbness जैसा feel करेंगे आप आपके हाथ और पैरों के अंदर कि जैसे sensations कम हो जाते है ऐसा person जो वो feel करते कि जब उनका blood pressure जो है वो increase होता है तो complications में जैसे हमने बताया आप भी की kidney damage हो सकती है heart attack आ सकता है brain stroke आ सकता है blood vessels आपकी damage हो सकती है उसके करन कई बार अगर वो blood vessels आपके brain के regions के अंदर damage होती है तो वहाँ पे वो hemorrhage करवा सकती है कि वो आगे जाके brain strokes और अगरा के region बनते है तो यह सब complications जो होते है कि अगर आपको blood pressure जो हो continuously high रहता है तो सबसे पहले medicines से पहले हम बात करेंगे कुछ home remedies की तो home remedies के अंदर समझे कि आपके diet में जो यह जो ingredients है जैसी के आपके diet के अंदर जो हो banana जो हो regular रहता है फिर आप जो हरे पत्ते वाली सब्जी या फिर हरे दनिया वगेरा खाते है सहेद आप लेते है लिमिट में आप मिर्ची वगेरा यूज़ करते है मैथी के दाने आप खाते रहते है फिर जो watermelon है वो आप लेते है फिर प्याज आप अच्छे से यूज़ करते है coconut oil या coconut water आप लेते है lemon है और garlic वगेरा जो आप अच्छे से लेते तो उसके करन जो वो blood pressure में काफी फायदे हो दे तो प्याज की हम बात करें onion की बात करें में जो है वो मदद करते है कि जिससे blood pressure जो है वो आपका maintain रहता है आवला क्या करते है कि आवला के सेवन करने से भी आपका blood pressure जो है वो काफी हद तक control में रहते है और लसून जो है वो भी काफी फायदे मन सावित होता है फिर मैथी और अजवाइन का पानी भी आप combination मिले सक प्रेटर के जो patient होते है उनको regularly ये BP की गोली जो हो लेनी होते है कि जिसको blood pressure की दवाईया कही जाती है तो ये medications क्या करती है इसको करने के लिए ये यूज किया जो यसको हम कहते है एंटि हाइपर की जोर्ट प्रेशर को बढ़ने से रोकती भी है प्रिवेंट करती है उसको कंट्रोल करती है और आपका जो हाईपरटेंसन है हाई ब्लड प्रिसर के जो रीजन्स होते है उसको भी एलिविनेट करने में हेल्प करता है तो यहाँ पर हम देखे तो कुछ डायुरिटिक्स क्लास के जो अंटि हाईपरेटेंसी ड्रग्स है कि जैसे कि थाइजएड डायुरिटिक्स के अंदर हाईड्रोग्लोरो थाइजएड यूस किया जता है कि यहाँ उसके आप टाबलेट देख सकते है कि जो 12.5 मिलिग्राम के डोज में अवेलेबल होते है तो यूजली जो यह सब हाईपर टैंसर की जो मेडिकेसं होती है हाई बीपी की जो दवाईया होती है वो खास कर वन से डे ही प्रिसक्रेप की जाते कि दिन में एक ही स्पेसिफिक टाइम पे जो वो पेसंट यूस करते होते है और उनका अगर ब्लेड प्रेशर हाय हो तो डौक्टर के सलह के अकौरिंग टो आप प्रॉपर डैगनोसिस के बाद ही जो दिन में दो बार ले सकती बरना ज्याता दे स्यदा वन डे की जो टैबलेट्स होती है दिन में एक ही बार लेने से ब्लेड प्रिसर जो वह prosecutors में रहता है फिर। प् किये जाते हैं डायरोटी क्लास में से, फिर जो एसी ही इन्हीटर्स है कि एंजियो टैंसिन कन्वर्टिंग एंजेम इन्हीटर्स कि वो भी क्या करती है, ब्लड प्रिसर को रिड्यूस करने में हैर करती है, कि आप अब देखो कि कुछ फेमस प्रिल वाली जो दवाईया है कि उनके पीछे जो है वो प्रिल लगता है, जैसे कि कैप्टो प्रिल है, एनले प्रिल है, लिसीनो प्रिल है, पैरिंडो प्रिल है, रामे प्रिल, फॉसीनो प्रिल, तो यह सभी को एंजियो टैंसिंग कन्वर्टिंग एंजेम इन्हीटर्स का आ जाता है, कि अगर ये एंजे को यह medications देने से उनका blood pressure जो है वो फिर से normal की range के अंदर रहता है तिसरा हम popular class देखे तो angiotensin 1 receptor antagonist जो कहा हो जाता है कि 81 receptor blockers भी उनसको कहा हो जाता है कि जिसके lossartan है candesartan है, irbisartan, walsartan and telmesartan तो इन में से कोई भी एक medications आपको जो प्रिस्क्राइब कर सकते हैं आपके healthcare providers कि आपको चाहे lossartan प्रिस्क्राइब करते हैं या फिर walsartan है, telmesartan है तो patient के conditions के according to यह medications जो प्रिस्क्रेब की जाते हैं प्रिस्क्राइब करते हैं कि यह medication उसको suit कर रही है या नहीं तो अगर यह गोली या फिर यह दवाई आपको suit हो जाती है तो फिर इसको जो वो continue करते हो और हर week आप एक बार जो आपका blood pressure check करवाते हैं एक मैने तक और उसके बाद जो है वो dose फिर से change कर सकते हैं या फिर dose को काम भी कर सकते हैं डाइरिक रेनिन इन्हिबिटर्स के अंदर हम देखे तो एलिस की रेन करके काफी famous medication है कि जो specially क्या करती है इन्हिबिट करती है first and rate limiting step of रेनिन अंजियो टेंसिन आल्डोस्टेरोन system की जिसको हम RAS system कहते हैं और specially जो conversion होता है एंजियो टेंसिनों में से जो इन्हिबिट करके यह medication अपना काम करती है तो इसका नाम है Alice Kiran यहाँ पे उसके कुछ popular brands आप देख सकते हैं Alice Kiran के यह जो Novartis का product देख सकते हैं अलग-अलग उसके brand name के साथ तो यह 150 mg के film coated tablets और यहाँ पे आप उसके 150 mg के tablets देख सकते हैं फिर calcium channel blockers के हम बात करें तो उसके अंदर वेमा वेरापामिल है, डिल्टी, अजम है, निफेडिपीन, फैलोडिपीन, अमलोडिपीन, निट्रेंडिपीन, एन लेसीडिपीन जैसे medications prescribe की जाते हैं यहाँ पे आप देखो, वेरापामिल का जो tablet है, 400 mg, 40 mg की dose में available है, तो यह भी खासकर once a day patient यूज़ करते हैं, फिर निफेडिपीन है तो भी उसको खासकर once a day यूज़ किया जाता है और जरूरत पढ़ने पर ही उसका dose increase किया जाता है, फिर आप एमलोडिपीन देखो, एट अगला क्लास की anti-hypertensive drugs के combinations भी यूज़ किया जाता है, जैसे कि यहाँ पे calcium channel blockers के साथ जो प्रोप्रानोल है, बीटा एड्रिनर्जिक ड्रेग वो combination में है, तो प्रोप्रानोल है, मेटा प्रोलोल, एटेनोलोल, जैसे medications काफी popular है, और बीटा ब्लोकर्स में से, तो एटेनोल 25 मिलिगराम का आप देखो, प्रोप्रोप्रानोलोल 40 मिलिगराम, और मेटा प्रोलोल है, जो वो 50 मिलिगराम की जो प्रिस्क्रेप की जाते है, फिर alpha एड बीटा एट्रिनर्जिक ब्लोकर्स जो कहा जाते हैं, आल्फा भी ब्लोक करता है, बीटा बी तो उसमें ले बेटा और कर्वेडीलॉल करके हैं तो ले बेटा लॉल का आप देख सकते हैं यहाँ पे tablet की जिसकी strength है 100 mg और कारवेडीलॉल का जो tablet देख सकते हैं कि जो है यहाँ पे आप देख सकते हैं उसका combination तो कारवे जोन करके 3.125 का जो उसका जाती है, आगे देखें तो आलफा ब्लॉकर्स में से प्राजोषिन है, तेरा जोषिन है, टॉग्जा जोषिन, फिनोड, फेन्टोल आमाइन, है और फिनोक् casting आमाइन, तो तो के अंदर ये जो सिन्स वाली है जो तीन मेडिकेशन से वो सबसे ज़्यादा यूज की जाती आलफा ब्लोकर्स कि याप आप देख सकते है प्राजो जो सिन्स का ये हाईडरोग्लोराइड सॉल्ट के साद उसका फॉर्मिलीशन से देख सकते हैं कि जिसकी स्टेंथ है 5 मिलिग तो यह पेशन खास कर यह भी वन्स अडे जो है वो यूज करते है ओडी के अंदर के दिन में एक वार लेने से उनका ब्लर प्रेसर कंट्रोल रहता है सेंटरल सेंफितलाइटिक्स के अंदर सेंज़ा के आगे जो हमने मेडी केस्ट के बाद की उससे बलर प्रेसर प्रापर कंट्रोल में नहीं हो रहता है फिर मिथाइल डॉपा का पिर आपके पास एक सॉप्सन रहता है वासर डायलेटर्स के हम बात करें तो हाइड्रेलेजन भी कई बार प्रिस्क्रेब की जाती है मिनोक्सेडिल है डायजॉकसाइड है और आर्टेर विनस के अंदर हम देखिए तो सोडियम नाइट्रो प्रूसाइड तो यह इंजेक्शन के थुरू दिया जाता है आईवी इंफ्यूजन के अंदर दिया जाता है यह और हाइड्रेलेजन वगएरा है मिनोक्सेडिल डेजॉकसाइड वगएरा इस तरह से प्रॉपर उनके डोजिस प्रिस्क्रेब यह किये जाता है जिसके अंदर आप यहाँ पर देख सकते है हाइड्रेलेजन जो है वो 25 मिलिग्राम के यहाँ पर टाबलेट जो है आप चेक कर सकते है अब यह मेडिकेसन के कुछ हम कॉमन साइड इफेक्स देखे तो कुछ लोगों को कॉफ जिसा फिल उता है कुछ केसेस में डायरिया हो जाते है मलबकि दस्त हो जाना, कॉंस्टिबेशन हो जाना । दिजनेस फिल करते हैं या फिर लाइट हेड़ेजनेस मलब कि थोड़ा सा आपको दरध होता हो headache जैसा सरदर जैसा feel करें dizziness feel करते हैं कि जैसे नीन दाती रहे erection के problems कुछ patients में देखे जाते हैं erectile dial functions के problem पुरूसों के अंदर कई बर देखने को मिलते है feeling nervous के मलब कि nervous feel कर सकते हैं feel कई बर थकान वैसुस करना weakness feel करना, drossiness energy कम होगे मलब कि काफी थकान feel करता है patient और सरदर जैसे कुछ लोग feel करते हैं और nausea vomiting तो यह कुछ उसके common side effect है अगर यह side effects काफी ज्यादा increase हो रहे है या फिर severe हो रहे है या फिर आपको body के उपर कोई सूजन वगेरा देखने को मिलती है hypersensitive reactions देखने को मिलती है तो तुरंथ वो medications को लेना बंद करना चाहिए और तुरंथ आपके doctor या फिर pharmacist को बता के dose जो हो चेंज करना चाहिए या फिर medication जो हो चेंज करनी चाहिए तो यह था special video lecture hypertension के बारे में तो affordable price में तो download करिए आप pharma rocks और access करिए pdf and pp days of our lecture affordable price में एक साल तक तो भी download करिए आप pharma rocks android application है google play store पे या फिर ये number पे आप हमें whatsapp कर सकते है तो study material test series and video lecture के लिए जरूर से download करिए pharma rocks application android application है google play store पे apple iphone faf store के link आपको description box में मिल चाहिए गी good luck and all the best